दोस्तों अभी sandbox Coin की प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस ने नया हाई बनाया है, नया ऑल टाइम हाई इसने टच किया है, ऑलमोस्ट 3.61 इसने टच किया है। इसके प्राइस मूवमेंट के बारे में बात करेंगे, कहाँ पर एक सपोर्ट एरिया इसने मेंटेन करके रखा है और नेक्स्ट रेजिस्टेंस कहाँ पर फेस करने को मिलेगा और नेक्स्ट इसके टारगेट्स क्या हो सकते हैं और इतना हाई जाने का रीज़न क्या है इसमें, क्योंकि मार्केट में जहाँ पर डंप देखने को मिल रहा है वहीं कुछ कॉइन्स हमें ऐसे देखने को मिल रहे हैं जिनमें बीस बीस परसेंट तीस तीस परसेंट का पंप देखने को मिल रहा है। इससे पहले मैंने वीडियो बनाया था इसके, इसको लेकर, उसमें मैंने आपको बाय एरियाज बताए थे। आज के वीडियोस में भी कुछ वीडियो में कुछ बात करेंगे। इससे पहले अगर आपने अभी तक CoinDCX app download नहीं किया है तो जल्दी से CoinDCX app download करें, क्योंकि इसमें मिल रहा है सौ रुपये का Ethereum as a sign up bonus और आप अपने दोस्तों को रेफर करके भी इथेरियम अर्न कर सकते हैं। तो यहाँ लिंक डिस्क्रिप्शन में है, यहाँ से आप डाउनलोड करेंगे तभी आपको ये बोनस देखने को मिलेगा। आपको डाउनलोड करना है, केवाईसी करनी है और फर्स्ट क्रिप्टो इन्वेस्टमेंट करना है। तो यहाँ पर अभी इसकी प्राइस 3.49 USDT चल रही है। INR में अगर बात करें तो 285.86 इसकी प्राइस चल रही है। नया ऑल टाइम हाई इसने बनाया ऑलमोस्ट 295 से लेकर 298 INR इसकी प्राइस चल रही है, सॉरी ऑल टाइम हाई इसने बनाया है। वन डे के चार्ट में बात करें तो लगातार अच्छी खासी स्पाइक देखने को मिली, दो दिनों से अच्छी खासी स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल देखने को मिली है। कल की डेट में यहाँ पर मार्केट में हमने रिट्रेसमेंट देखा था, वो रिट्रेसमेंट भी इसमें हुआ, लेकिन वो जो क्लोजिंग है वो हमने देखी जो सपोर्ट एरिया है उससे ऊपर रही इसकी। एक यहाँ से छः दिन पहले एक एरिया टच किया था जो मैंने आपको बताया था कि अगर इसकी प्राइस 2.1 से लेकर के 2.4 या 2.5 तक आती है तो आप इसमें एंट्री ले सकते हैं। ये इसके लिए जो प्रीवियस रेजिस्टेंस था और अब जो है इसके लिए सपोर्ट एरिया इसने मेंटेन करके रखा है, ये मैंने आपको उस वीडियो में बताया था। और अभी भी वो वाला एरिया एज अ सपोर्ट इसने मेंटेन करके रखा है। जब प्राइस जो है रिट्रेसमेंट देखने को मिला तो इसने जो आ, इसकी कैंडल थी वो वहाँ तक आई थी, 2.3 तक ऑलमोस्ट इसने टच किया था। अच्छा खासा रिट्रेसमेंट हमने मार्केट में देखा था, एक बहुत अच्छा करेक्शन था। और वो कोई आ, यहाँ पर वो सिर्फ सेल आउट था, ऐसा नहीं कि मार्केट क्रैश हो गया, इस टाइप की जो चीज़ें चलने लगती है एकदम से मार्केट में, वो कोई क्रैश नहीं था, वो सिर्फ सेल आउट था, एक हेल्दी करेक्शन था। तो यहाँ पर प्राइस ने इतना रिट्रेसमेंट लिया, इसने मूवमेंट लिया, लेकिन कैंडल क्लोज जो हुई थी वो ऑलमोस्ट इसकी आ, जो ऑलमोस्ट कैंडल क्लोज थी वो ऑलमोस्ट 3.29 पर हुई थी। अगर कल की डेट में जो प्राइस रिट्रेसमेंट थी अगर वहाँ आप एंट्री लेते 2 पॉइंट, मैंने एरियाज भी आपको बताए थे, अगर आपने बाय लिमिट लगा रखी थी तो आपने आपका जो एंट्री पॉइंट्स वो हिट हुए होंगे 2.4, 2.5, 2.3 वाले एंट्री एरियाज आपके हिट हुए होंगे। ऑलमोस्ट मैं बात करूँ यहाँ पर ऐसा नहीं होता है कि हर टाइम हम मार्केट को वॉच करते हैं, लेकिन आपने अगर जैसे मार्केट में डंप हुआ, हम सोच रहे हैं कि मार्केट क्रैश हो गया है, क्या हो गया है ये, तो मार्केट नीचे जाता है। फिर जब अप होता है तो वहाँ पर भी आपने अगर 2.5 या 2.6 पर भी एंट्री ली होगी तो अभी यहाँ पर इसकी प्राइस जो है वो 3.5 पर चल रही है। ऑलमोस्ट वहाँ से अगर 2.5 से भी अगर बात करें वो वन यूएसडीटी ये अप है, यानी ऑलमोस्ट 35% का आपको ज़रूर प्रॉफिट हो रहा होगा। और क्या रीज़न है इसका? रीज़न जो है वो ये रीज़न है, मेटावर्स जो फेसबुक की तरफ से अभी आया है उस पे लिस्टेड कॉइन है, ये मेटावर्स कॉइन है। Sandbox हो गया, डिसेंट्रलैंड हो गया, ये जो कॉइन्स है, इंजन कॉइन हो गया, ये कॉइन्स जो है वो मेटावर्स कॉइन है और ये गेमिंग टोकन्स है। और गेमिंग टोकन्स में हमने अच्छी खासी स्पाइक देखी है। मेटा जो कॉइन है, डिसेंट्रलैंड जिसकी बात करें, Sandbox हो गया, इंजन कॉइन हो गया, लूपरिंग हो गया, आवेक्स ने नया हाई बनाया। ये कॉइन्स जो है ये नए हाई छूते जा रहे हैं। तो अगर आपकी होल्डिंग भी इनमें रहती है अच्छी खासी तो नए टारगेट्स इनके फोर यू एस डी, अगर Sandbox की बात करें तो ये four U S D T, five U S D T, eight U S D T आप नवंबर लास्ट तक इसको देख सकते हैं, दिसंबर लास्ट तक टेन टू ट्वेल्व USDT आप इसको आराम से देख सकते हो, क्योंकि यहाँ इसमें इतना पोटेंशियल है। अभी यहाँ पर ये साढ़े तीन यू एस डी टी इसने टच किया है, क्या रखा है कितने दिनों में, ऑलमोस्ट एक महीने से भी कम अगर बात करें यहाँ पर इस डेट में 25 अक्टूबर से लेकर के आज ऑलमोस्ट 20 से 22 दिन हुए हैं। इतने दिनों में ये ऑलमोस्ट वन यूएसडीटी का कॉइन, वन यूएसडीटी से भी कम, ऑलमोस्ट 80 सेंट का कॉइन यहाँ पर 3.6 को टच किया है। यानी कि अगर बात करें वहाँ से फोर एक्स हो गया तो इसको दिसंबर लास्ट तक थ्री एक्स होने में कोई बड़ी बात नहीं है। और अगर आपकी होल्डिंग इसमें रहती तो आपका अमाउंट अच्छा खासा जाएगा। और आपने देखा भी है अभी मार्केट में जो जिस टाइप का रिट्रेसमेंट यहाँ पर दो बार आपको देखने को मिला, लेकिन इसमें उतना रिट्रेसमेंट नहीं था। देखिए करेक्शन हर कॉइन में होता है, यहाँ पर भी अब इसने जो प्रीवियस जो रेजिस्टेंस ब्रेक किया है ऑलमोस्ट 3.3 से लेकर 3.5 वाला जो एरिया है ये इसको रेजिस्टेंस एरिया है। और डेली कैंडल क्लोजिंग अगर इससे ऊपर करता है तो बहुत अच्छा रहेगा, ये नया हाई वापस से 2-4 दिन में नए हाई के लिए ट्राई करेगा। करेक्शन एरिया लेता है तो आपको अगर एंट्री लेनी है तो 2.8 वाला एरिया, 2.8 वाला एरिया या 2.6 वाला एरिया ये ज़रूर टच कर सकता है एक करेक्शन मोड में। तो यहाँ पर 2.7 से लेकर 2.9 वाले एरियाज पर आपको नज़र रखनी है।
2.9 के समथिंग आता है, आप एक इसमें एंट्री ले सकते हैं। उससे नीचे आता है 2.5 को भी अगर टच करता है, बहुत कम चांसेस है कि 2.5 को टच करे। 2.7 पर आप दूसरी एंट्री ले सकते हैं। तीसरी एंट्री अगर बिल्कुल सेफ एंट्री लेना चाहते हैं तो 2.3 से लेकर 2.5 वाली एंट्री ले सकते हैं, लेकिन उसमें टाइम लग सकता है। एक वापस से मार्केट में जो करेक्शन रहेगा उसमें आप ले सकते हैं। यही सारी चीज़ें हैं। बाकी यहाँ पर हम कोई financial advice नहीं देते हैं। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पस पे है ताकि आपको कैंडल पैटर्न वगैरह समझ में आए, कुछ जो इन कॉइन्स वगैरह से रिलेटेड न्यूज़ है, इनके जो कैंडल पैटर्न है, इनका मूवमेंट है, वो आपको पता चले। उस टाइम उस हिसाब से उस चीज़ को आप दिमाग में रख कर क्रिप्टो में बाय और सेल कर पाएँ। लेकिन ऐसा नहीं है कि हमने बोल दिया, आप खुद की रिसर्च, खुद का ये ज़रूर करें और उसी हिसाब से बाय करें, क्योंकि cryptomarket है तो यहाँ पर जो भी आपका अमाउंट रहेगा वो उसमें जो प्रॉफिट होगा वो आपका रहेगा, लॉस जो होगा वो आपका रहेगा। तो इन चीज़ों का ध्यान रख के ज़रूर बाय और सेल करें। बाकी वीडियो अच्छा लगा है लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि इस टाइप की वीडियोस आपको रेगुलर बेसिस पर मिलता रहे। Thank you.